किसी चैप्टर को पढ़ते समय डे फोर लास्ट दिन में आपको रिवीजन करना है। काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पर गलती कर जाते हैं, वे रिवीजन नहीं करते हैं, जिससे उन्हें पढ़ा हुआ चीज़ ज़्यादा दिनों तक याद नहीं रह पाता है। इसमें आपको डे वन, डे टू में जो भी आप वीडियो लेक्चर के माध्यम से पढ़े हैं और नोट्स बुक के माध्यम से और बुक के माध्यम से उसका जो नोट्स बनाए हैं आप, उस नोट्स को लास्ट डे में रिवाइज करना है। हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का Alpha Institute के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। गाइस, जहां पर आपको free classes, important questions, PDFs और साथ में बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड गाइडेंस आपको फ्री में दी जाती है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन दबाइएगा। गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे क्लास ट्वेल्थ physics का बोर्ड एग्जाम 2021 के लिए केवल जो न्यू सिलेबस आया है उसे केवल और केवल 90 डे में किस प्रकार से कंप्लीट करें, साथ में 90 परसेंट कैसे लाएं। गाइस देखिए, आपको इस वर्ष काफ़ी गोल्डन चांस है, क्योंकि आपको केवल और केवल 70 परसेंट सिलेबस को पढ़कर 90 परसेंट लाना है। और साथ में इस वीडियो को हम आपसे कहना चाहेंगे केवल वही स्टूडेंट देखें जिनको वाकई में 90 परसेंट दो हज़ार इक्कीस में लाना है। और इसमें जो कुछ भी बताया जाएगा उसे केवल देखने के लिए न देखें, पूरे को पूरा आपको फॉलो करना पड़ेगा। वीडियो का लेंथ थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन इसमें बताया गया सभी टिप्स आपको पूरा फॉलो करेंगे तो मान के चलिए आपका 90 डे में सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। उसे आप बार-बार रिवाइज करेंगे उसके बाद और बोर्ड एग्जाम में लिख कर आएंगे, जिससे आपका 90 परसेंट आ जाएगा। वो स्टूडेंट इस वीडियो को मत देखना जिन्हें केवल देखने के लिए देखना है, इसमें बताए हुए चीज़ों को नहीं करना है। केवल वही देखना जिन्हें इसमें बताए हुए चीज़ों को करना है। वाकई में उन्हें 90 परसेंट लाना है अपने घर के लिए, अपने नाम के लिए। चलिए गाइस, आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, physics का सिलेबस 90 डे में किस प्रकार से कंप्लीट करना है उसे बताने से पहले आपको ये जानना पड़ेगा आपको physics के सिलेबस में क्या पढ़ना है, क्या-क्या पढ़ना है और कितना पढ़ना है। चलिए देखिए गाइस, आपको मालूम होगा physics में जो क्वेश्चन पेपर आते हैं वे आपके 70 अंक के आते हैं और 30 अंक का आपका प्रैक्टिकल नंबर होता है। कुल मिलाकर आपका 100 अंक का होता है। यहाँ हमको केवल और केवल 70 अंक के लिए पढ़ना है। 70 अंक के लिए आपको दो खंड में आपका सिलेबस बटा हुआ होता है। खंड क जिसमें आपसे 35 अंक का प्रश्न पूछा जाता है और खंड ख जिससे आपका 35 अंक के प्रश्न पूछा जाता है। खंड ख में आपके 4 इकाई हैं और खंड क में आपके 5 इकाई है। इस तरह से आपको नौ कुल मिला जुला के 9 इकाई पढ़ना है। 9 इकाई को आपको पढ़ना है 2021 के सिलेबस के लिए, क्योंकि 2021 में आपको काफ़ी चीज़ें निकाल दी गई हैं। चैप्टर वाइज हम आपको बताए हैं कि किस चैप्टर से कौन-कौन सी चीज़ें रिड्यूस हुआ है। आप जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, वहाँ पर बना हुआ है physics सिलेबस, न्यू सिलेबस, ठीक है। वहाँ पर हम हर एक चैप्टर के जैसे आपके स्थिर वैद्युतिकी से क्या आपको पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, इसको आपको बताएँ। यहाँ पर हम आपको बता रहे हैं कि किस प्रकार से आपको सिलेबस कंप्लीट करना है। देखिए गाइस, हम किसी सिलेबस को, किसी चैप्टर को पढ़ने के लिए उसे हम अधिकतम पाँच से छः दिन देंगे और उसे चार स्टेप में पढ़ेंगे। और कुछ चैप्टर जो है चार दिनों में पढ़ा जा सकता है। चार स्टेप कौन-कौन से हैं उसे देख लेते हैं। देखिए गाइस, किसी चैप्टर को पढ़ते समय डे वन यानी फर्स्ट स्टेप आपको क्या है, उस चैप्टर का वीडियो लेक्चर देखना। वीडियो लेक्चर आप यूट्यूब के माध्यम से देख सकते हैं, क्योंकि इस समय आपका कॉलेज बंद है, कोचिंग बंद है, तो आप कहाँ से पढ़ोगे? सेल्फ स्टडी ही करोगे। सेल्फ स्टडी में आप यूट्यूब के माध्यम से जिस भी टीचर का आपका अच्छा लेक्चर लग रहा है उसका आप क्या करोगे, वीडियो लेक्चर देखोगे। ये आपका डे वन का काम है। कोई चैप्टर अगर बड़ा है उसे दो दिन में आप देख लीजिएगा, अगर कोई चैप्टर छोटा है उसे एक दिन में ही देखिएगा। देखिए physics में 90 परसेंट लाने के लिए आपको कम से कम दो घंटे डेली पढ़ना पड़ेगा physics, तभी आपका 90 परसेंट आएगा। दो घंटे आपको रेगुलर पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि काफ़ी टाइम निकल चुका है, अब कम ही टाइम बचा हुआ है। देखिए अब आपको डे वन में वीडियो लेक्चर देख चुके हैं, अब देख लेते हैं डे टू में आपको क्या करना है। देखिए डे टू में आपको स्टडी बुक करना है। जो भी आपका बुक है, आपके बोर्ड में जो भी बुक चल रहा है, कहीं कहीं एनसीईआरटी चल रहा है, कहीं कहीं कोई आपका रीजनल प्राइवेट बुक चल रहा है, उस भी बुक को, हर बुक अच्छी होती है, उस बुक को आपको क्या करना है, डे टू में आपको उस बुक को पढ़ना है। डे वन में जो आप वीडियो लेक्चर देखे हैं उनको साथ-साथ में आपको उसका एक नोट्स बनाते चलना है और फिर जो बुक पढ़ेंगे उसका भी आप उसी नोट्स में कंसीडर कर लेंगे। ठीक है, डे टू हो गया। अब डे थ्री में आपको क्या करना है उसके बारे में देख लेते हैं। देखिए डे थ्री में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और एग्जाम्पल देखना है। देखिए पूरी बुक नहीं पढ़ना है, स्मार्ट स्टडी करोगे तो ठीक रहेगा। देखिए अगर मान लीजिए आपका चैप्टर बड़ा है तो उसे डे टू वाला दो दिन लग जाएगा, लेकिन कुछ चैप्टर ऐसा छोटा है उसे आप एक दिन में कंप्लीट कर सकते हैं। डे थ्री में आपको क्या करना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और एग्जाम्पल देखना है। देखिए किसी चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और एग्जाम्पल आपको कहाँ मिलेगा, आपको यहाँ पर मिल जाएगा। Alpha Institute के ऑफिशियल ये यूट्यूब चैनल है, यहाँ पर आपको हम फ्री में लॉकडाउन को देखते हुए हमारे इंस्टीट्यूट की तरफ से आपको फ्री में क्वेश्चन दिया गया है। हर एक चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, टॉप टेन बहुविकल्पी प्रश्न, टॉप टेन लघु उत्तरीय प्रश्न, टॉप टेन आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न और दस से पंद्रह न्यूमेरिकल प्रश्न। क्योंकि देखिए न्यूमेरिकल प्रश्न भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि न्यूमेरिकल आपका परसेंटेज बना भी सकता है और कम भी कर सकता है, इसलिए न्यूमेरिकल को आपको पढ़ना पड़ेगा। 90 परसेंट लाने के लिए आप बिना न्यूमेरिकल से 90 परसेंट ला नहीं सकते। तो यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे। आप हमारे चैनल के माध्यम से आप वीडियोज के प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ से physics आपका एक प्लेलिस्ट बना, वहाँ से चैप्टर नंबर वन से लेकर चैप्टर नंबर नाइन तक सभी चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अलग-अलग करके पड़े हुए हैं, आप उन्हें देख लीजिएगा और उन्हें देखिएगा मत, उन्हें सॉल्व भी कर लीजिएगा। और साथ में फिर भी टाइम बचे तो आप अपने बुक के भी क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिएगा। इस तरह से डे थ्री में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ना है। ध्यान रखना, पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ना है, केवल और केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ना है, क्योंकि इस वर्ष गाइडेंस जो भी आपका पेपर बनाता है, जो भी आपका एग्जामिनर होता है, उसे मालूम है कि इस वर्ष लड़के अच्छे से क्लास में नहीं जा पाए, जिससे उनकी क्रमबद्धता अच्छा नहीं हो पाई, उससे वह डीप क्वेश्चन नहीं पूछेगा आपसे। यानी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डे थ्री में पढ़ना है। डे फोर, देखिए डे फोर जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब तक जो आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़े हैं उन्हें एक नोट्स में लिखे होंगे, नोट्स तो ज़रूर बनाइएगा, अपने हाथ से आप लोग नोट्स बनाइएगा। डे वन से लेके डे थ्री तक का जो भी आप नोट्स बनाए हैं, जो भी पढ़े लिखे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, वीडियो लेक्चर का, बुक का, उन्हें एक बार लास्ट दिन में आपको रिवीजन करना है। अब रहेगी बात, देखिए कोई चैप्टर आपका बड़ा हो सकता है, उसे आप तीन से चार दिनों में नहीं कर पाते हैं, उसे आप पाँच से छः दिन में करिएगा। कोई चैप्टर आपका तीन से चार दिन में हो जाएगा। इस तरह से आपका पूरा पढ़ने लगोगे तो नौ चैप्टर आपका है, नौ इकाई है। नौ इकाई को अगर आप समझें तो एक चैप्टर को अगर आप एवरेज मान लीजिए किसी चैप्टर को पाँच दिन में ख़त्म करोगे, किसी चैप्टर को सात दिन में ख़त्म करोगे, तो हम मान लेते हैं हर एक चैप्टर को आप आठ दिन में ख़त्म कर लेते हो, तो आठ दिन में ख़त्म करोगे तो इस तरह से आपका seventy two day, seventy day, two day में आप सिलेबस को कंप्लीट कर सकते हो। साथ में बीच में मान लीजिए नाइन्टी डे में बीच में एक दो दिन आपका तबीयत सही नहीं रहा, आपको कहीं जाना हुआ, इस तरह से आप नहीं पढ़ पाए, तब पर भी आप सेवेंटी टू डे में आप पूरे सिलेबस को पढ़ सकते हो। एक चैप्टर को आप आठ दिन में रेगुलर अगर पढ़ोगे दो घंटे तो बिल्कुल कंप्लीट कर सकते हो हर चैप्टर को। इस तरह से नौ इकाई आपके सामने है और नौ इकाई को किस तरह से पढ़ना आपको बता चुके हैं। और इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, देख लीजिए। देखिए यहाँ पर आपका जो सिलेबस है, यहाँ पर बगल में आपको अंक भी दिया हुआ है, किस चैप्टर से कितने अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। किसी चैप्टर को आप उतना ही समय दीजिएगा जितना कि उस चैप्टर से उतने अच्छे अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। जिसे स्थिर वैद्युतिकी में देखिए यहाँ पर आठ अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं, धारा विद्युत धारा से आठ सात अंक के पूछे जाते हैं, चुंबकत्व प्रभाव से आठ अंक के, और प्रेरणा और प्रत्यावर्ती धारा जो कि छोटा सा चैप्टर है, आप इसे चाहोगे पाँच दिनों में पढ़ सकते हो, इससे आठ अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। इस तरह से देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि किस चैप्टर, देखिए प्रकाश की काफ़ी बड़ा चैप्टर होता है, यहाँ से तेरह अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। देखिए इस तरह से किस चैप्टर से कितने अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे वो यहाँ पर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं इसे।
उतना ही समय दीजिएगा जितने अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। आप किसी भी लेक्चर के किसी भी वीडियो लेक्चर में उन्हीं चीज़ों को पढ़िएगा जो आपके सिलेबस में है। सिलेबस कहाँ से देखेंगे, प्लेलिस्ट में चले जाइएगा, वहाँ पर हर एक चैप्टर का हम सिलेबस आपको बताए हैं। चलिए गाइस, इस तरह से आप पूरे सिलेबस को पढ़ चुके हैं। अब पढ़ने के बाद आप क्या करिएगा, कितने दिन में पढ़े हैं, 72 डे में पढ़े हैं। आपको 90 डे का हम टारगेट रखे थे। बीच में आप इधर उधर आपको मान लीजिए एक दो दिन कहीं जाना हुआ या तबीयत सही नहीं रहा, इस तरह से निकल जाएगा। इस तरह से मान लीजिए आपका 80 डे हो गया, लास्ट के 10 दिन में आप फिर से जो सलेब जो नोट्स बनाए हैं, अभी तक जितने भी पढ़े होंगे आप जो नोट्स बनाए हैं उस नोट्स को रिवाइज कर लीजिएगा। इस तरह से 90 डे में आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाने वाला है। अगर आप इतना कर गए तो आपका इस वर्ष 90 डे में सिलेबस कंप्लीट करने के बाद आप एकदम आराम से 90% ला सकते हैं। 90% लाने के लिए आपको 90 डे में सिलेबस को कंप्लीट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको कम से कम, कम से कम 3 से 4 बार जो पढ़े हैं उसका रिवाइज करना पड़ेगा, तभी आप बोर्ड एग्जाम में अच्छे से परसेंटेज लाएंगे। चलिए गाइस, आप डेली पढ़िए, अच्छे से पढ़िए और साथ में हर दिन आपको 2 घंटे physics को दीजिए, तभी आप physics में अच्छे मार्क ला सकते हैं। अब ये 2 घंटे कब देना पड़ेगा, सुबह में अच्छा रहेगा, शाम में अच्छा रहेगा या फिर दोपहर में अच्छा रहेगा। देखिए, हम आपसे कहना चाहूँगा कि physics को आप मॉर्निंग में पढ़िए। मॉर्निंग में क्योंकि आपका दिमाग फ्रेश होता है, उसमें आपको physics में जितना जो भी पढ़ोगे उसे एक दिन में याद कर लोगे। यह आपका strategy है physics का 90 डे में कंप्लीट करने का। गाइस, इसे फॉलो करिएगा आप लोग, आपका 90% आएगा। अगर जितने भी स्टूडेंट इस strategy को आप फॉलो कर रहे हो वो लोग क्या करो, इस वीडियो को लाइक करो। लाइक करने के बाद डेली इस वीडियोज में जो कमेंट बॉक्स है, कमेंट बॉक्स में लिखिए सर हम फर्स्ट डे फॉलो किया, सेकेंड डे फॉलो किए, थर्ड डे फॉलो किए। जितने दिन भी आप फॉलो कर रहे हैं उस डे को आप लिखते जाइए। यहाँ पर समझ लीजिए आप अटेंडेंस लगाते जाइए, हम आपको डेली का डेली रिव्यू करते रहेंगे। चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। देखने के लिए धन्यवाद।